आज मेरे पास महाराष्ट्र के कृषि मंत्री माननीय श्री धनंजय मुंडे जी मिले हैं। साथ ही साथ भारती पवार जी हमारी केंद्रीय मंत्री जो नासिक से आती हैं, वहाँ की सांसद हैं, उन्होंने मेरे साथ लगातार बातचीत रखी है। और महाराष्ट्र के हमारे आमदार माननीय अतुल बेनके जी भी आज मेरे साथ हैं। हम सब ने विस्तार से महाराष्ट्र के प्याज और प्याज के किसानों की चर्चा की है और कुछ अहम निर्णय जो मैं आपके समक्ष रखना चाहता हूं।
Then this concludes.
Sir प्याज के मसले को लेकर आप।
भारत सरकार सदैव किसान हितैषी रही है, किसानों की चिंता करती है और किसानों को समय-समय पे सहयोग मिले उसके लिए सरकारी खरीद भी साथ-साथ करती है। हम सब जानते हैं कि
हाताला मुंग्या येत होत्या, गुडघे, कंबर, मान, पाठ खूप दुखत होती. अमृत लोणी Artho Plus घेतल्यापासून हाताच्या मुंग्या कमी झाल्या. चालता.
आरोग्याचा भरोसा अमृत नोनी Artho Plus.
पिछले दिनों में भारत सरकार के आदेश पर एनसीसीएफ और NAFED ने 3 लाख टन प्याज नाशिक, लासलगांव, अहमदनगर इस पूरे क्षेत्र से खरीदा, जिसके कारण प्याज के दाम भी अच्छे रहे और किसानों को भी लाभ हुआ। साथ ही साथ उपभोक्ताओं को नुकसान ना हो, उपभोक्ताओं की कीमतें बहुत ज़्यादा बढ़, बढ़ ना पाए, उसके लिए भी एक संतुलन बिठाने के लिए प्याज के ऊपर 40% निर्यात टैक्स शुल्क लगाया गया है, जिससे भारत में उपलब्धता प्याज की पर्याप्त रहे और जो आज की परिस्थितियां हैं उसमें उपभोक्ता को भी लाभ हो, किसानों को भी कोई नुकसान हो, ये संतुलन बिठाने हेतु आज सुबह 11 बजे से एनसीसीएफ और NAFED और 2 लाख टन नाशिक, जिसके पिंपलगांव, लासलगांव, अहमदनगर इस पूरे क्षेत्र में, अ, 2 लाख टन और प्याज की खरीद शुरू कर देगी। आगे चल के और खरीदना पड़े तो और भी खरीदने के लिए तैयार है। और मध्य प्रदेश, गुजरात ऐसे कोई इलाकों में, जिन इलाकों में प्याज बनता है, वहां पर भी एनसीसीएफ और NAFED खरीदेगी प्याज, जिससे किसानों को भी सही दाम मिले। ये प्याज खरीदने का दाम आज का जो निर्धारित हुआ है वो 2410 रुपए प्रति क्विंटल, 2410 रुपए प्रति क्विंटल निर्धारित किया गया है, जो एक अच्छा दाम है। किसानों को अच्छा लाभ मिलेगा और कोई भी किसान को चिंता करने की जरूरत नहीं है। भारत सरकार, महाराष्ट्र सरकार, गुजरात सरकार, मध्य प्रदेश सरकार, हम सब इस चीज पर पूरी तरीके से नियंत्रण रखे हुए हैं और किसानों के हित में, अ, सरकार पूरी तरीके से तत्पर है। धन्यवाद।
छत्रपतींचा विचार म्हणजे.
Zee 24 Taas.